आरिया, मैं तुम से रिक्वेस्ट करता हूँ कि भाया के आने से पहले यहां से चली जाओ भाया यहां पहुचने ही वाले हैं, तुम्हें देखकर बहुत नाराज हो जाएगे इसलिए तुम यहां से चली जाओ मैं कहता हूँ चली जाओ ये सब कुछ करके तुम हमारे घर में कलेश का कारण बन रही हो मैं भी तो यही कह रहा हूँ, ये सब मत कीजिए तुम चुप रहो संजय रागिनी उनसे तमीज से बात करो, मत भोलो वो इस घर का दामाद है अच्छा, ये इस घर का दामाद है और मेरे पती, ये जो यहाँ खड़े हैं, वो कौन है भाईया छोटे भाईया, वो इस घर के दामाद है लेकिन आप लोगों ने उनके साथ क्या विवहार किया है आप सब ने मिलकर उनका अपमान किया है और जमुना, जमुना को मैं इतनी आसानी से छोड़ दूँगी अभी तो मैंने जमुना से उसका घर छीना है और अब इस घर से उसका रिष्टा भी तोड़ूँगी रिष्टा तोड़ना इतना आसान है क्या मैंने तुम्हारे माबाप को फोन कर दिया है अगर आधे घंटे के अंदर तुम यहां से नहीं गई वो भी इस भेश में नहीं मेरी बहुत जमुना के सारे गहने कपड़े उतार कर असली रूप में तुम इस घर से अगर नहीं गई तो मजबूरन मुझे यहां पुलिस को बुलाना पड़ेगा और उसके बाद जो कुछ भी होगा उन सब के लिए यह राय परिवार दोशी नहीं होगा बड़े भया बड़े भया यह मेरी गैस्ट है तुम खुद इस घर में मेहमान हो वो भी चौबीस गंडे की रशान सुनो तुम अपना सारा सामान बैग में भर कर अपने पत्नी और बेटियों के साथ यहां से निकलता है अब तुम लोग इस घर में नहीं रह सकते ने और यह मेरा आखरी फैसला है रुकिये बड़े भाईया यह घर सिर्फ आपका ही है क्या बड़े भाईया मुझे पता है कि यह घर सिर्फ मेरा नहीं है तो फेर तो फेर बड़े भाईया इस घर का सबसे बड़ा हिस्सा तो मा के नाम पर है जरूरत पढ़ने पर उस हिस्से को मैं केदार के नाम कर दूँगी क्या बोल रही है आप मा आप जाइदाद का अपना हिस्सा केदार राई को दे देंगी केदार राई को जिसने आज तक आपको मा कहकर नहीं पुकारा सारी जिन्दगी आपको आपके नाम से ही पुकारा है आपसे आपसे नफरत करते हैं मा आपसे नफरत करते हैं इसलिए आप सारी जिन्दगी घर के एक कोने में पड़ी रही हो जिस तरह मेरे पिताजी ने सारी जंदगी आपके साथ अन्याय किया, अत्याचार किया, ठीक उसी तरह इस इंसान ने भी आपके साथ अत्याचार और अन्याय किये हैं जिस तरह पिताजी ने कभी आपको सम्मान नहीं दिया, उसी तरह केदार राय ने भी कभी आपकी इज़त नहीं की जब जिस तरह से चाहां सभी ने आपका अपमान किया है पूजा के मंडप में आने तक का अधिकार आपसे छीन लिया था बड़े बहिया ने और आप उसी बड़े भाईया को, केदार राय को, अपना हिस्सा, आप अपना हिस्सा उन्हें देना चाहती है, आप अपनी सारी संपती उन्हें देना चाहती है, मा, उस केदार राय को हाँ, दूंगी वो मुझे अपनी मा माने या ना माने, पर मैं तो उससे अपना बेटा मानती हूँ ना? भले ही, उसका मेरे साथ कभी अच्छा रिष्टा ना रहा हो, पर उसने कभी भी इस परिवार में किसी के साथ कोई अन्याय नहीं किया, यहां तक कि उसने तो मेरी आँखों का तारा, जमुना को अपनी बेटी से भी ज़्यादा प्यार किया, मेरे लिए तो यही काफी है, इससे ज़्यादा तो मुझे और कुछ चाहिए भी नहीं, इसलिए मैं तुझ से कह रही हूँ, कि तु यहां से चली जाए, माँ, हाँ, तु चली जाए, इसका मतलब मैं आप सब की कोई नहीं हूँ, आप कहना क्या चाहती है, मेरे यहां कोई ज़रूरत नहीं है, माँ, बोलिये, रागिनी, तुम्हें ऐसा किसी ने नहीं कहा है, तुम्हीं बिकार में ये सारी बातों को बढ़ा रही हो, जब एक साथ रहना है, तो समहल कर चलना होगा, मैं मानती हूँ, मानती हूँ, कि जब चार बरतन एक साथ होंगे, तो आवाज होगी ही, पर बस आवाज ही होनी चाहिए, लेकिन तुम्हें तो राई का पाहड़ बना दिया, एक घंटे, बस एक घंटे का समय है तुम्हारे पास, वैसे भी तुम्हारे माबाप ने तुम्हारे जिम्मेदारी लेने को मना कर दिया है, इन्फैक तुम्हारे पिता जी ने कहा है, कि उन्हें तुम्हें से कोई भी मतलब नहीं, तो तुम अच्छी तरह सोच लो, मैं जा रही हूँ आउन्टी, मैं जा रही हूँ, पर मैं वापस आउँगी, मैं जरूर वापस आउँगी, और जब मैं वापस आऊँगी ना, तब आप इस घर के बाहर होंगी. सुनो. चाबी वापस करो आर्या. मैंने कहा, दो. इस जिम्मेदारी को उठाना सब के बस की बात नहीं है, आर्या. ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है. और तुम्हारे जैसी लड़की, इसके लाइक बिल्कुल भी नहीं है, आर्या. मिस्विट. एक लीस्ट हमारे परिवार के लिए तो बिल्कुल भी नहीं. क्योंकि ये जमुना का परिवार है. आउट. मैंने कहा निकलो. आउटी, आप ये मत समझ ना कि मैं ये सब भूल जाऊंगी. मुझे आज का दिन बहुत अच्छे से याद रहेगा. आज आपने और आपके परिवार ने जिस तरह मेरा अपमान किया है न? मैं नहीं भूलूँगी, लेकिन आप भी एक बात याद रखना. मैं आपके बेटे से प्यार करती हूँ, इसलिए आप लोगों को बरदाश्ट कर रही हूँ. मेरी जगा आप लोगों ने एक धोली की बेटी को दी है. बहुत जल्दी आप लोगों को उसका स्टैंडर्ड पता चल ही जाएगा. एक डोली की बेटी. डोली की बेटी? बार बार तुम डोली की बेटी, डोली की बेटी क्यों कह रही हो? मेरी बात कान खोल के सुनलो. इसी डोली की बेटी पर एक दिन हमारे खांदान को नाज होगा। बिलकुल। सही कहा भईया। एक बहुत बड़ी प्रतियोगता होने ही वाली है। और मुझे विश्वास है कि उस प्रतियोगता में सब को पीछे छोड़कर हमारे घर की बहु वो डोली की बेटी जमुना ही जीदेगी। हां, और सबसे पहले मैं ताली बजाऊंगा। और जोर-जोर से ताली बजाऊंगा। और ताली बजाते बजाते क्या बोलूँगा पता है। वो देखो, जिसके हाथ में ट्रॉफी है, वो हमारे घर की बहू है, जमूना। आरिया, उचे खांदान से होना ही सब कुछ नहीं है, यह याद रहा है। अपना असल परिशे, खुद सब के सामने साबित करना होता है। जिस तरह कोईले की खान में हीरा अपनी चमक कभी नहीं खोता, और उस चमक को और निखारने के लिए हीरे को तराशना पड़ता है। खेर तुम्हें मैं यह सब क्यों समझा रहा हूँ, तुम्हें यह सब कहां समझाने वाला। बस हो गया, जाने दो कल्यान। आर्या, अब तुम यहां से चली जाओ। जाओ। जा रही हूँ, पर यह अपमान कभी नहीं भूलूँगी मैं, कभी भी नहीं भूलूँगी। आर्या, उस कमरे में मत जाना। क्यूं। जमुना की साड़ी मैंने तुम्हें दान कर दी। वैसे भी मैं बहुत दान पुन्य करती हूँ। वो बेचारे कंगाल लोगों को। तुम भी तो कंगाल हो, ना। इसलिए तुम्हें भी दान करती। विन्देवासिनी देवी। आर्या! जबान सम्हाल कर बात करो। किसे तुमने विन्देवासिनी देवी कहा। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई। क्यों? आप भी तो कहते हैं। मैं इन्हें जो चाहूं वो कह सकता हूं, यह मेरी मा हैं। इसे नन आफ योर बिजनेस। आउट। जस्ट येट आउट। आउट। ओकी? ओकी? आरिया, आरिया, मेरी बात तो सुनो मैं। बड़ी बुवा जी, आज मेरी बहुत बेजती हुई है। अंकल, आप लोगों ने आज मेरी बहुत इंसल्ट की है। आरिया, आरिया, तो मत जा। आरिया, मैं हूँ यहाँ, मेरी बात तो सुनो मैं। देखो बेटी, सब के साथ मिलका रह सकती हो, तो रहो। वना तुम भी चली जाओ, चली जाओ। कल्या, जी मां। मुझे मेरे कमरे में ले चलो बेटा। जी। मुझे मेरे कमरे में ले चली जाओ। जी जी जो एक गफ। मुझे मुझे तुमों के आरिया गहां खर सासा निरे जो हो ओ! सरे गादर सासा सारे सानी सा सरे सारे माद बहुता सासा पाधा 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 भावी, कम से कम भाईया ने माँ का हाथ तो थाम ही लिया दीखना कल्यान एक दिन जमुना भी वापस आजाएगी और तुम्हारे भाईया भी तुम्हारे भाईया भी एक दिन माँ को मा कहकर पुकारेंगे बिचारी को कितना इंतजार है कि कब वो अपने बड़े बेटे के मुह से माँ शब्द सुनेंगी बहुत तरस्ती है बहुत हाँ बड़ी भावी सच मुझ सच मुझ कई दिनों बाद ऐसा सुकुन मिला है एक एक गुड़ी माँ अपने बड़े बेटे का हाथ पकड़ कर कमरे की और जा रही है एक मा के लिए इससे बड़ी और कौन सी बात हो सकती है है ना सौतेला बेटा प्रशांथ हाँ सौतेला बेटा लेकिन तुम बेइमान दामाद डिसॉनेस्ट हम भावी फरिश हो जाहिए सारा दिन भाग रोड़ में गुजरा है और मेरे लिए एक कप चाय बना दीजिएगा फ्लीज उस लड़की को निकाल दिया ना सबने मिलकर उसे निकाल ही दिया है ना बहुत बढ़िया जब से गंगा धोली के परिवार से मिलने लगे हो तुम सब भी बिलकुल वैसे ही हो गए हो तुम भी वैसे ही बनने की कोशिश करो देखना बहुत अच्छा लगेगा सच कह रहा हूँ बहुत अच्छा लगेगा अपना दिमाग ठंडा रखे दीदी और होश से काम लीजे जोश से काम लेंगी तो सब बिगड़ सकता है हमेश शांत दिमाग से कुछ और सोचना होगा छोटी भावी जमुना के पास अभी सिर्फ एक ही अस्त्र है और वो अंते मस्त्र है ढोल प्रतियोगिता हाँ और अगर उस प्रतियोगिता में जमुना जीत गई तो सब खत्म हो जाएगा सब कुछ लेकिन आर्या उसे जीतने नहीं देगी बिल्कुल ठीक आर्या उसे जीतने नहीं देगी कोई ना कोई चाल तो चलेगी वो कुछ ना कुछ तो जरूर करेगी वो कुछ तो बोल बेटी कुछ तो बोल कुछ तो बता एसे चुपचाप क्यों बैठिए कुछ तो बोल ए कुछ ना क्रिशन बाततो कर क्या हुआ तो चुपके बैठिए बोल ना तो केें बात नहीं कर रहे हैं बोल कुछ न प्यारी मोधी ए भी डार्य किपास किश्टा ची, दूर हटो. बचाओ, बचाओ. यहाँ, यहाँ तुझे कोई बचाने नहीं आएगा. मेरे, मेरे, मेरे पती कहा है? कैसा पती? अरे, वो तो बस भाड़े का पती था. पैसे लिए थे उसने, तुमसे शादी करने के लिए? दामाजी, मेरे बेटी को क्या हुआ है? क्या हुआ है मेरे बेटी को? मा, मा, प्लीज आप रोना बंद कीजिए. इसको सद्मा लगा है. इसलिए इसकी ऐसी हाला थे. आप चिंता मत कीजिए, मा. कृष्णा, कृष्णा, बात करो. कुछ बोलो, कृष्णा. कृष्णा, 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 क इदि किडिर दिज किया हो गया तो बर्बाद हो गई दी अ मैं, मैंने जिस से शादी की, उसने मुझे दोगा दिया दिदी, ये मेरे साथ क्या हो गया, ये क्या हो गया दिदी, चुप हो जा, तुछ चुप हो जा, बेटी, सब ठीक हो जाएगा, तुबस हो असला रग, ऐसे रो मत, बेटी, दिदी, आप कुछ भी कर सकती है, बाबा कहते हैं, आप दस हातों वाली देवी दुर्गा का रूप है, तो आप कुछ पर दया कीजिए दिदी, और आपके ससुर्ची भी कहते हैं, आप कुछ भी कर सकती है, तभी मेरे बती को वापस ले आईए, वापस ले आईए दिदी, मे तुरोना बनकर और मेरी तरफ देख आप तो बिल्कुल नहीं रोड़ी वापस लेकर आउगे तेरे पती को लेकर आउगी मैं उसे तेरे पास लेकर आउगे जोटे मलिक सुनिए अच्छा आपको आपको उसके बारे में कुछ पता चला क्या जमना हमारे आद में उसे ढून रहे हैं कोई ना कोई खबर जरूर मिल जाएगी एक बार बस एक बार आप उसे यहां लेकर आ जाएए फिर आगे मैं देख लूँगी मेरी मेरी बेहन को धुका दिया है ना उसे हई अहलो दाया मोहन का पता चल गया है कि नई नई आपको यकीन है कि वह वही है एक है कि क्या हुआ जमना मोहन का पता पाथा चल गया है से ले आऊ जमुणा बेटी हमारे दामाद को लेआओ मारे दामाद को ले आऊ जमुणा कि यह माँ कि अधि हुआ मेरी मेरी बेहन का घर बसेगा मा क्रिश्चन अपने पती के साथ घर अपना घर बसाएगी होगा इस जरूर होगा मा जोटे मालेक हाँ आप चलिए जो कि मत्रों बिठी सब ठीक हो जाएगा तेरी दीदी गई है न वो तेरे पती को जरूर ले आएगी उसने वादा किया रोज न निपाएगी मत्रों सब सब ठीक हो जाएगा सब ठीक हो जाएगा तुम्हारी बीवी घर पर तुम्हारा इंतजार कर रही है और तुम यहाँ बैठ कर खाने सुनते हुए चाय पी रहो तुम्हें सुहाग रात पर अपने कम्रे में किसी इसी दूसरी आतमी को अंदर भेश दिया कैसे इंचान हो कैसे पती हो तुम सुनो जमनादीदी, हात मत उठाओ समझी, ठीक नहीं होगा दर्द हो रहा है ना, बहुत दर्द हो रहा है ना तेरे हात पैड तोड़कर तुझे पुलिस टेशन ले जाओंगा, समझा नहीं ले जाओगे, ले जा ही नहीं सकते क्योंकि तुम्हें पता है कि मैं जमुना की बेहन का पती हूँ, नहीं कर सकते। मैं नहीं कर पाऊंगा, दिखाऊं तुझे। अब अगर फिर से हाथ उठाया, तो याद रखना क्रिष्णा का चेहरत जीवन भर नहीं देखूंगा। क्या मतलब? हाँ, लोग कहते हैं कि मैं बुद्धू हूँ, बेवकूफ हूँ, लेकिन मैं भी न, कच्च्या खिलाडी नहीं हूँ। सुनो, देखो मेरी बात सुनो, घर वापस चलो, मेरी पहन को अपना लो, मैं और मेरे पती तुम दोनों का मिलन करवाना चाहते हैं, समझे तुम? तुम दोनों एक नई जीवन की शिरुवात करो, चलो घर वापस चलो, लेकिन यह हो नहीं सकता है न, मैंने भूशन जी से बहुत पैसे लिए हैं शादी करने के लिए, और पैसे के लिए ही तो यह शादी की थी, वरना इस शादी के चक्कर में पढ़ता ही कौन भला, शाद मोहन, उस भूशन को तो हमने मिलकर बहुत मारा है, इतना मारा है कि उसकी हड़ियां तक तोड़ दी हैं, और उसके पहले, उसके पहले एक गुंडे को गाउं में छूरा मार कर तालाब में डुबो दिया था मैंने, और तुम पर भी वही खत्रा मन रा रहा है, मुझे पता ह है कि तुम इतने भी बुतू नहीं हो, बहुत चालाख हो, और मैं ये बातें बस हवा में ऐसे ही नहीं छोड रही हूं, मैं सच में जान ले सकती हूं, तो मारो, खड़ी क्यूं हो, चाकू मार के ले लो मेरी जान, मारो ना, आओ, मारो, चुप कर तू, है मुझ पे चिलाना अच्छा बला गाना सुन रहाता, सारा मजा किर्करा कर दीगा, मेरी बात सुनो, मैं तुम्हारे सामने हाठ जोडती हूं, दया करके घर वापस चलो, मेरी बहन बहुत सीधी साधी है, तुम पर विश्वास करती है, उसका विश्वास मत तोड़ो, मेरी बहन तुम से प्यार करते हैं मोहन बेंतहां प्यार करती ऐसे प्यार करती है तो आप यह काम कीजिए ना आस जोड़िए फैर पड़ीना मुझसे मिन्मत कीजिए ना मेरी बेहन को अपना लो मोहन मोहन मैं तुझे तुम्हें क्या चाहिए बोलो क्या चाहिए तुम्हें पैसे चाहिए पैसे पैसे के लिए मोहन कुछ भी कर सकता है पैसों के लिए ही तो मैंने शादी की और आप पैसे देंगी तो घर भी बसा लोंगा समझी जो नहीं दिदी आपना मुझे पैसे दीजी और एक फ्लैट दीजी और हां और एक बाइक भी मुझे ना बहुत शौक है हीरो बन के पत्नी को पीछे बाइक पे बिठा के दूर घुमाने कहीं ले जाओं अहां लेकिन इन सब चीजों के बिनाना मैं आपकी बेहन के साथ नहीं रह पाऊंगा ठीक है तो फिर हमारी भी एक शर्त है कैसी शर्त तुम्हें उसी घर में रहना होगा और कहीं नहीं जाओगे थीक है लेकिन खिलाने पिलाने के जिम्मेदारी आपकी है हमें मन्जूर है चलो अब गाड़ी में जाकर बैठो लेकिन छोटे मालिक इतना पैसा कहां से आएगा कहां से आएगा क्यों मैं दूंगा के दार राय देंगे नहीं नहीं छोटे मालिक ससुर जी के पैसों से मेरी बहन घर नहीं बसा चकती उन पैसों का बोज मेरे मा और बाबा नहीं उठा पाएंगे तो जम्मना पैसे और कहां से आएगे है यह जम्मना का तो आता पता ही नहीं है कल से तो उसके प्रेक्षिस शुरू मुकाबला शुरू होने जा रहा है वो कहा है क्या अब वो पीछेटना चाहती क्या वो चेंपिन बनना नहीं चाहती देखो मेरा सपना किदार राय का सपना अनुराधा का सपना सभी के सपने चूर चूर हो जाएंगे कि अहां आप आप खोड़ी से बात कर लीजिए कौन है रिदिमान अंकल लाइन पर हैं हेलो नमस्ते अंकल बेटी जमना कल से कल से तो तुम्हारी प्रैक्टिस शुरू हो जाएगी तुम्हारी एक नई जिन्दकी शुरू हो रही है तुम्हें तो चैंपियन बनना है देखो मैं तो हम सबने तो यही सपना देखा है कि एक बहुत ही पुराने पिश्ड़े गाउं से आकर एक लड़की हर चिनौती और बाधा को पार करके इस लडाई को जीतेगी तुम इस लडाई को जीतना नहीं चाहती क्या चैंपियन बनना है तुम्हें देखो बेटी उस चैंपियन की ट्रॉफी को मैं तुम्हारे हाथ में देखना चाहता हूं और उसके साथ मिलने वाले 25 लाग रुपय का चैक भी देखना चाहता हूं कि तुम तुम विक्ट्री स्टैंड पर खड़ी हो सबसे उपर चाहता हूं कि तुम सारी नारी जाती और पिछुडी मैलाओं की रिप्रेजेंटेटी बनो तुम शुंचा देखो चमना चमना तुम जीत नहीं होगा यू है टु यूह टू यू यूहल है टुवीन प्लीज प्लीज चलियां आउंगी अंकल, मैं जरूर आउंगी, मुझे आना ही होगा, लेकिन मैं सारी नारी जाती के लिए नहीं, सिर्फ अपनी बहन के लिए आउंगी, मेरी बहन के लिए मुझे वहां आना ही होगा, अंकल, धोल उठाना ही होगा, धोल बजाना ही होगा, और साथ में ताल भी देनी ह इस तरहान उस्डेग को देक्नद्स निहार चेहिए-टे मोझे नियूसु भणियॉ पाजरत। बॉस क्या हो वहरानी भक्या हुआ इस तरहा अचानब दर गए बुरा सपना देखकर कोई भी डर सकता है बहुरानी क्या मैं बुरा सपना हूँ नहीं तुम क्यों तुम क्यों तुम नहीं तुम नहीं मैं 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 ही बुरा सपना बन गया हूँ बहुरानी मैं ही बन गया हूँ, ख्यर छोड़ो, बहुरानी, क्या हूँ, बोलो, बोलो ना, नहीं, वो, वो मैं कह रही थी के, मुझे आज, क्या आज, बताती हूँ, हाँ, बताओ, मुझे न, बहुत, बहुत मनकर राज, फिश ग्रेवी खाने का, क्या, लेकिन बहुरानी, मुझे तो फिश ग्रेवी नहीं मनानी आते है, सीख लीजिए, आप सीख लीजिए, मेरा मतलब कि आप घर की औरतों से भी तो यही एक्सपेक करते हैं, वो खुद भी तो करी सकते, कौन से बड़ी बात है, देखो बहुरानी, यह अच्छा नहीं हो रहा है, आप ने कुछ कहा, नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं कहा, बहुरानी, कुछ नहीं, लगना, लगना मैं, ओ पॉप्स, कहीं जा रहे हैं आप, पॉप्स, क्या, सुनो बहुरानी, ये पॉप्स न, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, मुझे इस तरह मत पुकारा करो पापा, पापा कह सकती हो मैं भी न, कितनी बेकार बहु हूँ, आपके बेटे ने कितनी पुरी लड़की को चुना है, कितनी गंदी चोईसा उसकी है न तब मैं हर दिन पाटी करती थी, डिस्क जाया करती थी, एक ही घूट में मैं सोम्रस पी जाती थी अब बहुरानी, तो आप ये सारी बाते क्यों कर रही हो? किसी ने कहा है, किसने कहा है, बहुरानी? नहीं, मतलब, ऐसा ही तो हो रहा है, है ना? और इस घर की बहु की बुराई तो की ही जाएगी, कमी तो निकाली ही जाएगी, पहले, पहले गुणों में कमी, फिर सुन्दर्ता में कमी, यही तो होता आ रहा है, पॉप्स बहुरानी, ये सब तुम क्या कह रही हो? मैं ये कहने की कोशिश कर रही हूँ, के बात ये है कि आप आज बाहर मत चाहिए, मालिका काज छुट्टी पर गए है, तो अगर आज आप गार्णिंग कर देते तो बगीचे में सारे फूलों को पानी मिल जाएगा, पॉप्स, नहीं तो बेकार में सारे फूल बरबाद हो जाएंगे, क्या, मैं गार्णिंग करूंगा, मैं, पता है मैं कौन हूँ, राजी उसेन, मालिक, जिसके पैसों पर माली पलता है, एक दिन कर लेंगे, तो क्या हो जाएगा, अच्छा, गरीबों की इतनी बेज़ती क्यों करते हैं आप लोग, हां, बात मानिये, कभी भी गर गरीबों की बेज़ती मत कीजिएगा, अब जब भी किसी को देखती हूँ, गरीब की बेज़ती करते हुए तो मेरी याँखों के सामने जमुना भावी का चेहरा आजाता है, उनकी याद आती है, आप और मुझ जैसे लोग, गरीबों की बहुत बेज़ती करते हैं, उन्हे नीचा दिखाते हैं, ए ढोली ढोल बजा, ए माली इधर आ, इन्फेक्ट इनका, इनका हम नाम तक नहीं लेते, अच्छा, इतने सालों से जो माली आपके घर का काम कर रहा, उसका नाम जानते हैं, नहीं, मतलब, जो अंकल आप लोगों की बूट पॉलिश करते हैं, जूते चमकाते हैं, उनका नाम जानते हैं, नहीं, अपनी गारी के ड्राइवर को देखते ही, ए ड्राइवर, गारी निकाल, क्यों, उसका कोई नाम नहीं है, उसे नाम से नहीं बुला सकते, इससे आपकी इज़द चली जाएगी, उसे थोड़ा सम्मान तो दे सकते हैं, ना, क्या बात हुए, जुबान बंद रखू तो आदर्श बहू, और जुबान खोलते ही आदर्श का है, अब, यह क्या मतलब हुआ, ठीके मैं मानती हूँ, मैं बोलती हूँ, पर अब तक आपने क्या किया है, मतलब, मतलब आप बाल्टी में पानी भरेंगी, और अच्छी तरह पोचा लगाएंगी पूरे घर में, अब क्या कह रही है भाबी, मा पोचा लगाएंगी, और तुमें भी घर के कितने काम आते हैं, मुझे यह देखना है, समझाया तुमें, तुमात से मुझे ट्रेनिंग लोगी, जिस तरह जमुना भाबी ने मुझे ट्रेनिंग दी थी, वैसे ही तुमें मैं ट्रेन करूँगी, ठीक है, मा, बॉब्स, आप जाहिए ना बगीचे में पानी दीजिए, ताउस, आप फिश क्रेवी बनाएं बड़ी हासी, जाहिए, बनाना शुरू कीजी, यह क्या, आप अब तक खड़ियें घर में पोचा लगाएंगी ना, जाहि नहीं, ऐसा क्या काम है सुनू, आप जमुना भावी को फोन करके सौरी बोलेंगे अपने बीहेवियर के लिए, बहुरानी, तुम ये मत भूलो के तुम अपनी सास से बात कर रही हो, तुम मुझ पर हुक्म नहीं चला सकती, उस डोली की बेटी से मैं माफी मांगूँगी, मैं माफी मांगूँगी उससे, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, ठीक है, मत मांगिए, देखिए ना, आपके बेटे के साथ मैं अपने घर जाओंगे, अश्टमंगल की रस निभाने, इसके बाद आपका बेटा आपको कभी नहीं मिलेगा, क्योंकि उसे वहीं गैरेज कर लूँगी, अरे गैरेज, गैरेज में तो गारी, गैरेज में तो गारी रखी जाती है, गैरेज में इंसानों को भी रखते हैं, आपको पता नहीं है क्या, अच्छा, आप लोग अब तक यहीं क्यों खड़े हैं, कुछ क मा, मा, कपड़े, कपड़े सिलना मॉम्स आप याद से फोन कर लीजियेगा कभी नहीं करूंगी हाँ तो ठीक है मैं आज डिस्क जाऊंगी, पाटी करूंगी और थोड़ा कुछ पीऊंगी डालिंग, डालिंग, कहां रहे गए, जल्दी करो गीत मैं यहां हूँ वेत, वेत तुम्हें पते मैं तुम्हें कितना मिस्स कर रही थी मिस्स कर रही थी इतनी देर से तुम्हें देखा नहीं, मेरी आखे तरस गई थी यह आखे तरस गई बोल रही है सब के सामने सब क्या बोल रही हो यह सब यह सब हो क्या रहा है कैसे चल रहे हैं देखो वेत, वेत तुम मुझे इतना चाहते हो, मैं तुमसे इतना प्यार करती हूँ हम दोनों में कितना प्यार है न बोलो, पर यहां किसी को पसंद नहीं पता है यह लोग क्या कहते हैं कहते हैं कि मैं तुम्हारी रॉंग चॉइस हूँ अरे नहीं नहीं, अरे गीत, बिल्कुल भी नहीं तुम तो कितनी अच्छी हो, तुम तुम ना मेरी बैस्ट चॉइस हो और अगर तुम मेरी बात मानो ना तो थोड़ा कुस्सा कम किया करो यह सब रहने दो ना, I love you तुम भी कहो, अब तुम भी बोलो, बोलो ना सब के सामने बोलो, I love you too चलो, चलो, सुनो, अब कहां जा रहे हो एक मिनिट अब हम लोग रोमैंस करेंगे, रोमैंटिक बाते करेंगे, मूम्स करेंगे